फिरी फायर आज के डाइम पर एक बहुत ही फेमस गेम है जिसे आपने भी कभी ने कभी तो जरूर खेला होगा और जो लोग फिरी फायर खेलते हैं वो ये बात तो जानते होंगे कि हमें फिरी फायर में बहुत से लोकेशन देखने को मिलती हैं लेकिन आपके बात जानकर हिर जानने होगी कि जिन लोकेशन को आप फिरीफायर में देखते हो वो रियल लाइफ पे भी मुझूद हो सकती हैं आज इस वीडियो में आप फिरीफायर की कुछ ऐसी लोकेशन के बारे में जानने वाले हो जो रियल लाइफ में मुझूद हैं नमबर फाइव, कॉंसिल हॉल काउंसिल हॉल कलेरी मैप की यें और ये कलेरी की बहुत ही फेम़स लोकेशन है जिसे आपने ज़रूर देखा होगा आपको विए बाद जन का हिरानी होगी कि इस काउंसिल हॉल को Greece Country की एक Threator से इसपार होकर बनाया गया है जिसका नाम Threator of Dinosaur है अगर आप Free Fire की Council Hall और Threator of Dinosaur को एक साथ में देखो तो आप यह देखी सकते हो कि यह दोनों Locations देखने में कितनी similar लगती है नमबर 4 Rimnam Village Free Fire में बहुत सो लोग इस Location पर जरूर गयोंगे इस Location का राम Rimnam Village है और क्योंकि यह Location बर्मुडा के बिल्कुल कोने में मुझूद है इसलिए बहुत ही कम लोगों ने यहाँ पर लेंडिंग की होगी Free Fire की यह Location भी Real Life से इंस्पारड है इस Location को Maldives के बीच से इंस्पार होकर बना गया है जो कि दिखने में काफी अत्तक Rimnam Village की तरह ही लगता है नमबर 3 मेहमद मेहमद कैलेरी मेप की एक और फेमस Location है जिसे आपने Clash Squad और Classic में भी जरूर देखा होगा बहुत से लोग इस Location को देखकर यह सोचते हैं कि यह बड़ी-बड़ी हट्डियां किसकी है तो जिसे कि इसके नाम से ही पता चलता है कि यह मेहमद की Fossils हैं और आपके यह बात जानका हिरानी होगी कि Free Fire ने इस Location को भी Real Life से इंस्पार होकर बना आया है 1982 में Black Rock Desert निवाड़ा में मेहमद की इन Fossils की खोच खी गई थी जिससे इंस्पार होकर ही Free Fire ने इस Location को बना आया है नमबल टू पॉचिनोक पॉचिनोक बहुत से Free Fire लेवर्स की फेवरेट लेंडिंग लोकेशन होगी क्योंकि यह प्लेस अपने intense battle के लिए काफी famous है लेकिन क्या आप यह बात जानते हो कि पॉचिनोक को भी रियल लाइफ से इंस्पार होकर बना गया है और इस लोकेशन का रियल नाम भी पॉचिनोक ही है पॉचिनोक रशिया के टाउन का नाम है जो कि पॉचिनोक को भी इसकी district में आता है इस टाउन के बहुत से हाउस से इंस्पार होकर ही फ्री फायर ने अपने पॉचिनोक लोकेशन के हाउसस को बना आया है जो कि दिखने में बहुत ही similar लगते है नमबर वन Shrines Shrines कलहरी की सबसे famous location में से एक है और ये clash squad में हमारे सामने आती है लेकिन शायद आपको ये बात पता नहीं होगी कि इस location को एक temple से इंस्पार होकर बना गया है ये temple इंडोनेशिया में मौझूद है जिसका नाम सुकू temple है इस temple को 15th century में बना गया था और जिसे कि आप देखे सकते हो कि फिरी फायर की श्राइन से नाम की ये location सुकू temple से कितनी ज़्यादा सिमिलर लगती है आपको इन सबी locations में से कौन सी सबसे ज़्यादा सिमिलर लगी नीचे कमेंट किरकर ज़रूर बताना वीडियो चल लगाओ तो लाइक करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना